प्रेंड्स आज के इस क्लास में हम लोग सिखेंगे कि किसी भी ऑनलाइन फॉर्म को अप्लाई करने के लिए जो उसमें फोटो और साइन जो यूज होता है उसको रिसाइज कैसे करते हैं जैसे कि सपोज हम लोग कोई फॉर्म भर रहे हैं और उस फॉर्म को भरने में जो फोटो यूज होगा फोटो को अपलोड करना होता है साइन को भी अपलोड करना होता है तो फोटो और साइन को हम लोग साइज में कैसे लाएंगे बहुत सारा सरकारी form में ये demand किया जाता है कि photo का size 20-50 kv के बीच होना चाहिए या फिर signature का size 20-50 kv के बीच में या फिर 10-20 kv के बीच में होना चाहिए तो यही इस video में आज में बताने वाला हूँ कि किसी भी photo को या किसी भी sign को resize कैसे करेंगे ताकि हम लोग खुद से form को भर सकें Friends, हमें Cyber Cafe में जाने की जोरत नहीं होगी आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इसी photo और sign को हम लोग resize कैसे करेंगे ताकि खुद से हम लोग किसी भी form को भर सकें online apply कर सकें तो चलिए Friends, मैं वीडियो में बताना शुरू करता हूँ सबसे पहले आज हम लोग paint brush के सहारे सीखेंगे कि कैसे किसी तरह से कैसे हम photo और sign को resize करते हैं तो सबसे पहले हम लोग यहां से चलिए इस photo पर देखिए हमारे पास एक photo है आप यहां से देख सकते हैं यह photo हर sign है इसको अभी हम लोग resize करेंगे तो right click करना है photo पर right click करना है और open with करने के बाद यहां से paint के पास चले जाना है यहां लिखा हुआ paint यहां पर click करना है देखिए यह photo हमारा paint brush में open हो गया है अच्छा उससे पहले मैं आपको दिखाना चाहता हूँ इसका size क्या है अभी आप इस पर right click करेंगे और properties पर जाएंगे तो आप यहां देखेंगे इसका size यहां देखिए 77KB है यहां 80KB भी दिख रहा है तो मतलब 77-80KB के बीच में है जबकि मुझे photo का size 20-50KB के बीच में करना है तो आईए हम लोग यहां पर देखते हैं कि यह कैसे होगा जैसा कि हमने बताया कि अभी हम लोग paint के सहारे इसका size को कम या ज़्याद करेंगे देखें तो हमारे पास यह photo open हो चुका है और यहां पर हम लोग देखें resize में जाएंगे यहां से आप देख सकते हैं resize option है resize में जाना है resize में जाएए और यहां से आप percentage wise यहां देख सकते हैं percentage wise यहां लिया हुआ है horizontal 100 और vertical 100 अभी देखें कितना percent था तो अभी आपका photo का जो size था photo का जो size था वो था लगबग 80% या 80 के भीकत था तो अभी देखिए horizontal यहां है 80 तो आप यहां से कर दीजिए 50 ठीक है? 50 कर दीजिए और vertical में नीचे देखिए यहां भी 50 हो चुका है तो अभी यहां देखिए tick लगा हुआ है इसी के कारण यहां 50 किये तो यहां भी 50 हो गया इसको tick रखेंगे ही हम लोग और बस कुछ करना नहीं है इसको ok कर दीजिएगा ok करने के बाद अब इसको save या फिर save as कर दीजिए हम इसको save as कर दे रहे क्योंकि original photo में कोई छेड़ चाड़ नहीं करना चाहते है इसको मैं यहां save as कर दे रहा हूँ और इसको photo 01 करके मैं इसको मैं इसको मैं save कर दे रहा हूँ अभी मैं इसको minimize कर रहा हूँ यहां से minimize कर रहा हूँ आप देख सकते हैं यह देखे एक photo यहां इसका बन चुका है और अभी इसका size में आपको दिखाता हूँ तो ये दिखिए इसका size 53 के भी यानि कुछ कम हो गया है ठीक है तो मुझे 50 चाहिए मुझे 50 चाहिए 50 से भी कम चाहिए तो हम लोग फिर से इसको resize करेंगे यहाँ से जाके यही size में जाएए अभी 53 का 100% यह दिख रहा है तो अभी हम इसको 60% यहाँ कर देते हैं और OK करिएगा और फिर से Ctrl S करिएगा अब आप यहाँ जाके देखिए इसका size और भी कम हो गया होगा यह देखिए फ्रेंट्स 23% यह 23 केवी के रूप में यहाँ पर यह अभी size इसका है तो इस तरीके से हम लोग इसको size change कर सकते हैं देखिए अभी मैं sign के उपर भी जाता हूँ यहाँ sign का इसका size देख लीजे आप यहाँ पर size जो है वो लगबग 9 केवी है लगबग 10 के भी है के बराबर है तो अभी हम इसको 20 से 50 के भी के बीच करने वाले हैं तो यह कैसे होगा similarly friends हम लोग इसको right click करेंगे और paint के साथ इसको open कर देना है यहाँ पर crop करना पड़ेगा क्योंकि food यह हमारा size है यह हमारा photo है और इसको हम लोग यहाँ से पहले तो select करने ना है यहाँ से select करना होगा और यहाँ से इसको crop करेंगे जैसे crop करिएगा तो इसका size control एस करने के बाद या फिर save as कर देते हैं और इसका नाम देते है signature 01 करके यह देखिए friends मैंने इसको इसका size अभी भी देखिए अभी इसका size क्या है तो मैं यह से right click करता हूँ properties पर जाता हूँ इसका size और भी कम हो गया 3KB हो गया है तो अभी हम लोग इसको और भी size इसका बढ़ाएंगे देखिए फिर से हम लोग जाते है paint के उपर और यहां से हम लोग resize पर चले जाएंगे resize अई देखिए 3KB है 3KB मतलब 100% यहां दिख रहा है तो अभी हम लोग इसको कर देंगे माली जी की 400% या फिर और ज़्यादा कर सकते है 500% कर देंगे अब यहां से OK करिएगा यह देखिए थोड़ा सा size इसका बड़ा हो गया है यह देखिए यह राइट क्लिक कीजिए और अब इसको properties में देखिए इसका sign 36 और यहां देखिए 32 के भी हो गया तो इस तरीके से हम लोग paint brush के सहारे इसको change कर सकते हैं देखिए photo और signature का जो size है यह हम लोग photoshop से भी करते हैं लेकिन जरूरी नहीं है कि हर एक laptop में हर एक laptop में photoshop हो लेकिन यह जरूरी है कि हर एक laptop में paint brush जरूर होता है इसलिए paint brush में easily यह work किया जा सकता है उसके अलावा एक और software है एक और program है जिसमें आप photo और sign को resize कर सकते है उसके लिए आप देखिए यहाँ से इस पर right click करना है photo में और open with करके आप Microsoft Office Picture Manager में चले जाईएगा यह देखिए friends तो Microsoft Office Picture Manager है आप यहाँ पर जाके click करेंगे तो भी यहाँ से आप size change कर सकते हैं friends resize कर सकते हैं देखिए अब इसका size क्या दिखा रहा है इसका size अभी 77.2K भी है तो अभी मैं edit pictures में जाता हूँ और उसके बाद यहाँ से देखिए resize का एक option है इस part में देखिए यहाँ पर resize का option है बस इसको click करना है click करने के बाद आप यहीं पर देखिए यहाँ देखिए original size अभी original size 735 into 919 pixel है friends अभी मैं यहाँ इस section में जाकर इसको मैं कर देता हूँ 40% 40% जो size हो जाएगा अब वो new size बनने वाला है 294 into 368 pixel तो अब मैं इसको OK करूँगा friends जैसे ही मैं OK करूँगा और मैं control S कर देता हूँ friends तो अब की बार इसका size देखिए यहाँ कितना हो गया है 17KB हो गया friends यह जादा ही छोटा हो गया है 20KB से भी छोटा हो गया है तो अभी हम इसको बस थोड़ा सा और बढ़ा देते हैं इसको हम लोग 120% यहाँ कर देते हैं ताकि original size में थोड़ा बढ़ातरी हो जाए तो अब यहाँ से बस OK करिएगा friends और control S करिएगा तो अब इसका size देखिए क्या हो गया है इसका size 24KB का हो गया है तो उसी तरीके से हम लोग उसी तरीके से हम लोग signature की ऊपर भी resizing कर सकते हैं अभी जैसे कि open with करके Microsoft Office Picture Manager में चले जाएंगे और यहाँ से इसको edit picture करना है और यहाँ पर crop कर देते हैं friends यह देखिए मैं इसको crop कर रहा हूँ और crop करने के बाद बस OK किजिए और OK करने के बाद एक बार control S कर दिजिए मैं control S कर दिया हूँ अब इसका size आप check कर सकते हैं अभी इसका size 2KB लगबव हो गया है 2.15KB हो गया है तो इसका size में बढ़ातरी करना है बढ़ाना है size को तो हम लोग यहाँ से resize में जाएंगे फिर से और अभी इसका size देखिए current में इसका size क्या है signature का यह है 254 by 83 pixel तो अभी हम लोग इसको बढ़ा देंगे इसको हम लोग 500 कर देते हैं ताकि इसका size बढ़ जाए और OK करिएगा Ctrl S करिएगा अब इसका size देखिए कितना हो जाएगा तो इसका size friends आप देख सकते हैं यहाँ पे 16KB के बराबर हो गया है तो friends इस तरीके से और Microsoft Office Picture Manager के साहरे कर सकते हैं आप देख सकते हैं फोटो पर राइट क्लिक करने के बाद आपको ये दोनों software आपको नजर आएगा यह देखिए एक paint है और ये है Microsoft Office Picture Manager तो friends आज की वीडियो में इतना ही मिलते हैं अगली वीडियो में Thank you